नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी के लिए एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। आइए आज हम सब जानते हैं एक आजमाई हुई औषधि जो कि शुगर का रामबाण इलाज करती है। जी हाँ, आजकल हर घर में इसके मरीज मिल जाएंगे। कारण क्या है? कारण है हमारी दिनचर्या में परिवर्तन, और दूसरा बड़ा कारण है हमारे भोजन में घुस चुकी अशुद्धियाँ, जिनको हमने तो शुद्ध किया नहीं और आने वाली पीढ़ी को भी यही सौगात देकर मर जाना चाहते हैं, ताकि वो भी हमारी तरह डॉक्टरों के चक्कर लगाते रहें। चलिए, ये एक अलग विषय है बात करने का। आज हम आपको बताने जा रहे हैं शुगर के लिए आसान उपाय, जिसे एक बार तो हर मरीज को अपनाकर देखना ही चाहिए। दोस्तों, आज शुगर रोग मानवता के लिए एक नासूर बन गया है। एलोपैथी में हजारों रुपए की दवाएं लोग खाते खाते थके जा रहे हैं। पुरुष हों या स्त्री, दोनों में यह रोग बहुतायत से पाया जाता है। ऐसे में सबसे तीव्र और अनूठे इस शुगर नाशक महायोग को एक बार ज़रूर प्रयोग करें। आइए जानते हैं इसके प्रयोग के बारे में। सबसे पहले तो जानते हैं कि इस प्रयोग को करने के लिए आपको सबसे ज़रूरी जो सामग्रियां चाहिए वो कितनी और क्या चाहिए। इंद्रजो कड़वा 250 ग्राम चाहिए होगा आपको, बादाम चाहिए होगा आपको 250 ग्राम यानी कि 250 ग्राम, भुने हुए चने चाहिए होंगे आपको 250 ग्राम। इंद्रजो दो प्रकार के होते हैं, पहला है इंद्रजो शीरी और दूसरा है इंद्रजो तलख या कड़वा। आपको इंद्रजो तलख लेना है, बाकी सामान आपको किसी भी पंसारी से मिल जाएगा। बादाम लेते समय ध्यान देवें कि बादाम अच्छे लें, ये भी आजकल कई तरह के आते हैं, किसी किसी में से तो आजकल पहले ही तेल निकाल लिया जाता है। बहुत गड़बड़ झाला चल रहा है दुनिया में। कभी-कभी अच्छे से अच्छे प्रयोग में रिजल्ट ना मिलना, इसके पीछे भी मिलावट या कम गुणवत्ता का सामान ये कारण होता है। भुने हुए चने में ये सावधानी रखनी है कि ये छिलके वाले लेने हैं आपको। जैसा अभी तक हमने आपको बताया इस प्रयोग में प्रयोग होने वाले सामान के बारे में। अब बात करते हैं इस योग की। यह प्रयोग बेहद चमत्कारी है और अनेकों रोगियों पर आजमाया गया है। आप इस नुस्खे के रिजल्ट का अंदाज़ा यूँ लगा सकते हैं कि अगर इसको उसकी मात्रा से ज़्यादा लिया जाए तो शुगर इसके सेवन से लो होने लगती है। बादाम को इस वजह से शामिल किया गया। यह शुगर रोगी की दुर्बलता, कमजोरी सब दूर कर देता है।
और इसमें चने को इंद्रजो की कड़वाहट थोड़ी कम करने के लिए मिलाया गया है। अब आइए जानते हैं इंद्रजो से शुगर का घरेलू नुस्खा बनाने और सेवन की विधि के बारे में। तीनों चीज़ों को अलग अलग कूट लीजिए, थोड़ा दुरदुरा पाउडर बनाइए और कांच के जार में रख लीजिए। खाने के बाद एक चाय वाला चम्मच एक दिन में केवल एक बार खाएं सादे जल से। अगर आप दोस्तों में से कोई शुगर रोग से ग्रस्त हो तो स्वयं इस योग का सेवन कर नया जीवन पाएगा। अगर कोई आपका अपना शुगर रोगी है तो उसे यह योग शेयर करके नया जीवन गिफ्ट में दीजिए। सभी दोस्तों से यह अनुरोध है कि ये जो हमारा वीडियो है इसको आप अपने खास करके डायबिटीज़ पेशेंट्स जो भी आपके मित्र या संबंधी कोई भी हों उनको ज़रूर शेयर करें और बताएं ताकि अधिक से अधिक लोग इसका लाभ उठा सकें। अब देखते हैं कि ये प्रयोग किन रोगियों पर लाभप्रद साबित होगा। ये प्रयोग उन रोगियों पर बेहद असर करेगा जिनको इंसुलिन नहीं लगती हो। अगर इंसुलिन लग रही होगी उन रोगियों पर यह नुस्खा अधिक कारगर नहीं होता है। तो देखा दोस्तों आप सभी ने, आज हम आप सभी के लिए एक ऐसी औषधि से जुड़ी हुई जानकारी लेकर के उपस्थित हुए थे जिसके सहारे आप अपने शुगर को मिटा सकते हैं। शुगर से जुड़ी हुई बीमारी आजकल पहले भी हमने बताया कि हर उम्र वर्ग के, हर स्त्री हो या पुरुष, सभी को समान रूप से होने लगी है। इसीलिए इससे छुटकारा पाने के लिए ये थी आज की हमारी औषधि आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में हम आप सभी से जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।